नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की dictation 80 plus word per minute की गति से है। स्टार्ट करते हैं डिक्टेशन। स्टार्ट। भारत पाकिस्तान के मध्य तनाव एवं विरोध विभाजन के बाद से ही निरंतर बना हुआ है, क्योंकि भारत की प्रगति व विकास पाकिस्तान को कभी भी बर्दाश्त नहीं हुआ। भारत द्वारा 11 व 13 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को किए गए पांच परमाणु परीक्षणों के जवाब में पाकिस्तान द्वारा 28 व 30 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को छह परमाणु परीक्षण करना उसकी भारत विरोधी मानसिकता का स्पष्ट परिचायक है। कुल मिलाकर भारत विरोध पाकिस्तानी विदेश नीति का अंग बन गया है। पाकिस्तानी परमाणु परीक्षणों के पीछे चीनी कूटनीति विशेष रूप से हावी दिखी। इससे प्रतिद्वंदिता का नया सिलसिला आरंभ हुआ है। चीन स्वयं पाकिस्तान का सबसे बड़ा हितैषी बनकर अमेरिका को उससे दूर रखना चाहता था। ऐसा कर चीन अपने हथियारों की आपूर्ति पाकिस्तान को एवं उसके माध्यम से अन्य इस्लामिक राष्ट्रों को देकर संपूर्ण एशिया में अपना वर्चस्व स्थापित करना चाहता था। लेकिन आज अमेरिका अपने हथियारों की बिक्री के लिए पाकिस्तान को एक बड़े खरीदार के रूप में मानता है। अमेरिका ने अपने सामरिक स्वार्थ के कारण ही पाक अधिकृत कश्मीर में अत्याधुनिक हवाई अड्डा निर्मित करने की योजना बना रखी है। इस अड्डे को निर्मित करने के पीछे अमेरिका का विशेष प्रयोजन भारत व चीन पर निगरानी रखने का है।
इतना ही नहीं, पाकिस्तान के प्रति अमेरिकी मोह अनेक आर्थिक, राजनीतिक, सैनिक एवं सामरिक स्वार्थ के कारण भी बना हुआ है। अमेरिका द्वारा पाकिस्तान को महत्व देने का सबसे बड़ा कारण उसकी मूल राजनीतिक सामरिक महत्ता ही है। अमेरिकी विदेश नीति के अंतर्गत भारत और पाकिस्तान की स्थिति शतरंज के मोहरों जैसी है, जिन्हें अमेरिका तरह-तरह से खेलता है। कभी दोनों को एक दूसरे के विरुद्ध खड़ा होने को प्रेरित करता है तो कभी दोनों को आंखें भी दिखा देता है। इस प्रकार भारत पाकिस्तान संबंधों को लगातार तनावपूर्ण बनाए रखने में अमेरिकी विदेश नीति काफ़ी हद तक जिम्मेदार रही है। इसी परिप्रेक्ष्य में पाकिस्तान की आर्थिक और राजनीतिक स्थिति को भी परिवर्तित की गई है, जिस प्रकार वह भारत विरोधी कार्रवाई को अपना अंग मानने लगा है। पाकिस्तान ने युद्ध को अपनी अनेक समस्याओं का समाधान मानकर 1948, 1965 और 1971 के बाद 1999 में भारत पर आक्रमण कार्यवाही की और आगे भी ऐसा करने की धमकी देता रहता है। कश्मीर राज्य के प्रत्येक क्षेत्र में पाकिस्तान का प्रत्यक्ष हस्तक्षेप दिखाई देता है, चाहे अलगाववाद की समस्या हो, आतंकवाद की समस्या हो या शांति और व्यवस्था की, सभी ने कश्मीर समस्या को कई गुना अधिक जटिल बना दिया है। जहाँ तक बाह्य ताकतों के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से आंतरिक विघटन का प्रश्न है, इस बात को नकारा नहीं जा सकता कि इस कार्रवाई में पाकिस्तान का प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष हाथ ना हो। स्टॉप।
दोस्तों, इस डिक्टेशन में जो हिंदी का मैटर है उसमें कॉमा और फुल स्टॉप आपको नहीं दिख रहे होंगे और कई प्रकार की इसमें वर्तनी की मिस्टेक हो सकती है, क्योंकि जो ये पीडीएफ बनाया गया है ये मोबाइल के द्वारा बनाया गया है, तो इसमें किसी प्रकार की पीडीएफ में आपको वर्तनी मिस्टेक लग सकती है। तो जो भी शब्द आपको बनाने नहीं आएंगे या जिसकी वर्तनी में आप लोगों को कोई डाउट होगा तो आप कमेंट्स बॉक्स में उसको लिख के भेज देना, मैं उसको सही कर दूंगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।